जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, Taiwan के ऊपर China का बुरा नजर है और Taiwan को China हथियाना चाहता है, ये सारे दुनिया को ही पता है। पर हाल ही के दिनों में China के तरफ से जिस तरीके का प्रयास किया गया और जिस तरीके से Taiwan के क्षेत्र के अंदर अपने फाइटर एयरक्राफ्ट और Taiwan के समुद्री क्षेत्र में अपने जहाजों को भेजा जा रहा है, उससे Taiwan के ऊपर मिलिट्री इन्वेजन का खतरा बढ़ते जा रहा है। और China के तरफ से हाल ही में एक बड़े Plan के तहत Taiwan को हथियाने का नया मंसूबा भी बनाया गया। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को China का ये नया मंसूबा और कैसे अमेरिका इसे Counter करने के लिए अपना Counter स्ट्रेटेजी को बनाया है उसके बारे में बताऊंगा। और डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, Taiwan और China दोनों ही अलग देश है। Taiwan में इलेक्शन भी होता है और Taiwan का एक प्रेसिडेंट भी है। दुनिया के बहुत सारे देशों के साथ Taiwan के डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप भी है, फिर भी China के तरफ से कुछ बड़े ऑर्गेनाइजेशनों को प्रेशराइज करते हुए Taiwan को China का हिस्सा बताया जाता है। इवन आपको सुन के ये भी हैरानी होगा कि 2005 में China के अंदर एंटी सेक्शन लॉ नामक एक ऐसा लॉ लाया गया जिसके बाद Chinese गवर्नमेंट फोर्स का इस्तेमाल करते हुए Taiwan के ऊपर कब्जा भी कर सकता है। इस लॉ के तहत कहा गया है कि अगर Taiwan अपने आप को इंडिपेंडेंट राष्ट्र बनाने का प्रयास करेगा तो China अपने मिलिट्री का इस्तेमाल करते हुए Taiwan को हथिया लेगा। दोस्तों, ये दुनिया में पहली बार ऐसा हुआ कि किसी इंडिपेंडेंट देश को हथियाने के लिए खुल्लम खुल्ला लॉ पास किया गया और दुनिया के किसी भी देश द्वारा उसे अपोज नहीं किया गया। पर 2005 और 2020 के दरमियान सिचुएशन काफी ज्यादा बदल चुका है। 2005 में जहां पे China के इन हरकतों के ऊपर किसी भी देश के द्वारा ध्यान नहीं दिया गया, वहीं पे 2020 में अब पूरा का पूरा दुनिया Taiwan को मान्यता देने के तरफ आगे बढ़ रहा है। इवन अमेरिका द्वारा भी प्रयास किया जा रहा है कि कैसे Taiwan को बाकी देशों के द्वारा भी मान्यता दिलाया जाए। हाल ही में Taiwan और अमेरिका के बीच में एक ऐसा समझौता हुआ जिसके बाद अमेरिका के तरफ से घोषणा कर दिया गया है कि अगर कोई भी देश अमेरिका के साथ अपना रिश्ते को मजबूत रखना चाहता है तो उसे Taiwan को मान्यता देना पड़ेगा। और दोस्तों, इसके बाद से ही China का तिलमिलाहट काफी गुना बढ़ चुका है। इवन अमेरिका के गवर्नमेंट के अधिकारियों के Taiwan विजिट भी China सहन नहीं कर पा रहा है और हाल ही में दो दो बार जब अमेरिकी उच्च अधिकारी Taiwan के विजिट में गए तो China द्वारा अपने फाइटर एयरक्राफ्ट और अन्य हथियारों को Taiwan के नजदीक भेजा गया। दोस्तों, ये एक तरीके से संकेत है कि China Taiwan को मिलिट्री बल में हथियाने का प्रयास कर सकता है। दोस्तों, इसके लिए China के द्वारा कुछ मिलिट्री एक्सरसाइज, लैंडिंग एक्सरसाइज और नेवल ड्रिल भी किया जा रहा है और ज्यादातर ऐसे ड्रिल Taiwan स्ट्रेट और Taiwan के समुद्री क्षेत्र के नजदीक होता है, जबकि अमेरिका द्वारा भी ऐसे चाइनीज हरकतों के ऊपर लगाम लगाने के लिए अपना भरपूर ताकत झोंक दिया गया है। तो अब सवाल उठता है कि आने वाले समय में अगर सिचुएशन बिगड़ जाता है तो Taiwan को हथियाने के लिए China क्या कर सकता है, क्योंकि Taiwan एक आइलैंड है तो इसे हथियाने के लिए डायरेक्ट मिलिट्री इन्वेजन दो ही तरीके से पॉसिबल हो सकता है।
एक है लैंडिंग, मतलब सैनिकों को समुद्री जहाज द्वारा तटों में उतारना, जबकि दूसरा है हवाई डोमिनेंस हासिल करते हुए पैराड्रॉपिंग। दोस्तों, China इन दोनों चीजों को ही ध्यान में रखते हुए अपने एक्सरसाइजेस को करता है। लैंडिंग के लिए China द्वारा हाल ही में कई सारे लैंडिंग क्राफ्ट और एयर कुशनों का निर्माण किया गया है, जबकि China लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक का भी निर्माण कर रहा है। इवन दो एयरक्राफ्ट कैरियर के द्वारा China Taiwan के चारों तरफ अपने हवाई प्रेजेंस रखने का भी प्रयास कर रहा है और आए दिन जिस तरीके से अपने आर्टिफिशियली क्रिएटेड आइलैंडों के द्वारा और अपने मेनलैंड से फाइटर एयरक्राफ्टों को फ्लाई करते हुए Taiwan के क्षेत्र में China द्वारा भेजा जाता है, इससे China असल में Taiwan के हवाई क्षमता को परख भी रहा है और एयर डिफेंस क्षमता को जांच भी रहा है, ताकि जरूरत पड़ने पे इसे न्यूट्रलाइज करते हुए China अपने लैंडिंग ऑपरेशन और एयरबोर्न ऑपरेशनों को अंजाम दे पाए। और अमेरिका को मदद से दूर रखने के लिए China द्वारा अपना न्यूक्लियर पावर सबमरीनों का भी तैनाती हाल ही के दिनों में किया गया है। China अचानक से अपने 7000 टन भारी भरकम न्यूक्लियर अटैक सबमरीनों को जिस तरीके से पैसिफिक ओशन और साउथ China सी के अंदर तैनात किया है, इससे संभावनाएं तो ये भी है कि China जल्दी कोई बड़ा हरकत कर सकता है। पर दोस्तों, China के हरकतों को Counter करने के लिए अमेरिका के तरफ से भी अपने तैयारियों को कंप्लीट कर लिया गया है। अमेरिका भी अपने न्यूक्लियर अटैक सबमरीन और तीन एयरक्राफ्ट कैरियरों को China के नजदीक तैनात करके रखा है। इवन इन एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर अपने फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब F thirty five जैसे एडवांस तरीन एयरक्राफ्टों का भी तैनाती हुआ है और अमेरिका अपने बम वर्षक जहाजों को भी पैसिफिक ओशन के अंदर आइलैंड में तैनात करके रखा है। जापान के अंदर अपने मेरीन कोर के साथ F thirty five का डिप्लॉयमेंट भी आने वाले समय में अमेरिका को मदद देगा, लेकिन अमेरिका का जो मिलिट्री गठबंधन इस एरिया में हुआ है वो अमेरिका का सबसे बड़ा हथियार बनने जा रहा है। पर दोस्तों, इन तैयारियों के अलावा China के खिलाफ हाल ही के दिनों में अमेरिका द्वारा दो चीजों के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस दिया गया और दोस्तों ये है बम वर्षक जहाज और न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन। दोस्तों, China द्वारा इन्वेजन का Plan तो बनाया जा रहा है, लेकिन Taiwan स्ट्रेट क्रॉस करने के दरमियान खाली China को Taiwan के सामना नहीं करना पड़ेगा, बल्कि वहां पे अमेरिका भी China को टफ टाइम देने के लिए तैयार खड़ा है। हाल ही के दिनों में आप लोग सुने होंगे कि अमेरिका द्वारा अपने बम वर्षक एयरक्राफ्टों को पैसिफिक ओशन में स्थित अपने बड़े बड़े बेसेस में तैनात किया गया, जिनमें अमेरिकी बी टू, बी वन और बी फिफ्टी टू जैसे बॉम्बर भी शामिल है। दोस्तों, अमेरिका द्वारा अपने बी टू बॉम्बरों को हवाई और हेंडरसन बेसेस में तैनात किया गया, जबकि B one bomber Henderson airfield में तैनात है। इसके अलावा बी फिफ्टी टू जैसे भारी भरकम बॉम्बरों को अमेरिका द्वारा हाल ही में सेफ डिस्टेंस में उत्तरी ऑस्ट्रेलिया के डार्विन एयरबेस में तैनात किया गया। इंडियन ओशन के अंदर भी डिएगो गार्सिया में अमेरिका के तरफ से बी फिफ्टी टू बॉम्बर फ्लीट को तैनात किया गया है, जो आसानी से साउथ China सी तक उड़ान भर के अपने मिशनों को अंजाम दे सकता है। और हाल ही में अमेरिका में यह भी बताया गया कि अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा बॉम्बर फ्लीट का तैयारी भी कर लिया है, जिसमें करीबन 30 बी फिफ्टी टू बॉम्बर एक ही साथ फ्लाई करके दुश्मनों के ठिकानों को ध्वस्त कर सकता है। दोस्तों, हवाई हमले में जहां पे सबसे जरूरी फाइटर एयरक्राफ्ट होता है और फाइटर एयरक्राफ्ट द्वारा जहां पे एयर डोमिनेंस को तैयार किया जाता है, वहीं पे बॉम्बर एयरक्राफ्ट किसी भी जमीनी टारगेट को ध्वस्त करके पूरा पूरी लड़ाई का रूप बदल सकता है। और इसी वजह से अमेरिका के बी फिफ्टी टू, बी वन और बी टू बॉम्बरों को सबसे घातक हथियार China के खिलाफ माना जा रहा है। पर दोस्तों, इन बॉम्बरों के लिए अगर चुनौती बढ़ता है और जमीन से हवा में मार करने वाला हथियार ज्यादा घातक साबित होता है तो इसे भी Counter करने के लिए अमेरिका के द्वारा बड़ा Plan बना लिया गया है। और दोस्तों, ऐसे मौके में अमेरिका को मदद करेगा अमेरिका के नया न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन। दोस्तों, China द्वारा जिस तरीके से अपने कैरियर किलर मिसाइलों का तैनाती किया गया है उससे अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियरों को भी काफी ज्यादा खतरा है और अमेरिका के हवाई हमले के ऊपर इस तरीके का मिसाइल बहुत बड़ा असर डाल सकता है बोल के अमेरिका द्वारा अपने न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को भी China के इन्वेजन प्लानों को तबाह करने के लिए तैयार किया जा रहा है। दोस्तों, China के ग्राउंड बेस्ड इन मिसाइल लॉन्चरों को तबाह करने के लिए अमेरिका अपने इन सबमरीनों में और ज्यादा संख्या में क्रूज मिसाइलों को इंस्टॉल कर रहा है। अमेरिका के ऐसे सबमरीनों में टॉमहॉक जैसे क्रूज मिसाइलों का तैनाती है जो करीबन डेढ़ हजार से ढाई हजार किलोमीटर दूर से फायर किया जा सकता है। अमेरिका इस तरीके के मिसाइल सबमरीनों का इस्तेमाल करते हुए China के इन ग्राउंड बेस्ड मिसाइल लॉन्चरों को न्यूट्रलाइज कर सकता है ताकि आसानी से अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर Taiwan स्ट्रेट के नजदीक जाके ऑपरेट कर पाए। इवन अमेरिका के इन सबमरीनों के पास इतना कैपेबिलिटीज है कि ये समुद्र के अंदर लंबे समय तक छुपा भी रह सकता है और China के एंटी सबमरीन वॉरफेयर जहाजों से भी अपने आप को बचा सकता है। अमेरिका के ओहायो क्लास के कुछ सबमरीनों को अमेरिका द्वारा गाइडेड मिसाइल सबमरीन में तब्दील किया गया है जो एक तरीके से क्रूज मिसाइलों को फायर कर सकता है और स्टेल्थ होने के वजह से आसानी से छुपा रह सकता है। अमेरिका द्वारा अपने बम वर्षक जहाज और न्यूक्लियर पावर ऐसे सबमरीनों को इस तरीके से तैनात किया गया है कि China के द्वारा अगर कोई भी इन्वेजन Plan के ऊपर अमल करने का प्रयास किया जाए तो तुरंत अमेरिका उन प्लानों को खाली तबाह नहीं बल्कि China को पूरा तबाह कर पाए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।